नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। हाल ही में मैंने एक किताब को पढ़ा था दोस्तों, उसका नाम है नाइट। और ये जो किताब है वो एक ऐसे इंसान ने लिखी है जो वर्ल्ड वॉर सेकंड के मतलब उस काल की ये बात है। वो जन्म से जू था, यहूदी था, और बाद में मतलब जो नाजी लोग थे, मतलब हिटलर के जो सैनिक थे, उन्होंने मतलब उसको पकड़ा था। और बाद में उसको मतलब दोस्तों जैसे आपको भी पता होगा, जैसे होलोकॉस्ट मतलब ऑशविट्स में जो मतलब एक गैस चैम्बर है, वहाँ पर बहुत सारे जू लोगों को मारा गया था। तो वैसे ही मतलब इन लोगों को पकड़ा गया था और इनको एक जगह पे रखा था दोस्तों, और वहाँ से बाद में एक दूसरी जगह पर उनको शिफ्ट कर रहे थे। लेकिन वो गाड़ियों से वगैरह उस वक्त नहीं कर रहे थे, उनको चलकर ही मतलब वहाँ पर से उनको शिफ्ट कर रहे थे दोस्तों। और बहुत मतलब मतलब उनमें से बहुत लोग बीमार थे, बहुत लोग बूढ़े वगैरह थे, कुछ लोग मतलब ऐसी परिस्थिति में नहीं थे जहाँ पर वो चल सकते। तो ऐसे वक्त में दोस्तों चलते चलते अगर कोई चल नहीं पा रहा है तो उसको गोली भी मारी जाती थी। मतलब ऐसा वो दौर था दोस्तों, इतना भयानक था कि जहाँ पर उनको खाने पीने को लिए भी कुछ नहीं दे दे रहे, और उसमें से मतलब ऐसा कुछ ऐसा थोड़ा सा कोई वीक हो जाए तो उसको डायरेक्टली वहाँ पर गोली मार रहे, और मतलब बाप के बेट बाप को बेटे के सामने मार रहे, बेटे को पिताजी के सामने मार रहे, भाई को भाई के सामने। मतलब आप एक दो पल के लिए आप सोचिए दोस्तों, क्या बहुत ही बुरा मंजर होगा वो। और ऐसे वक्त में जो लेखक है उन्होंने इस तरीके से अपनी बातें कही है कि उनके साथ उनके पिताजी भी थे, और उनके पिताजी के मतलब चल चल कर दोस्तों, और वो भाग भी ऐसा था, वो जो एरिया था वहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमी थी, उसके ऊपर से चल कर वो जा रहे थे, पूरे तरीके से पैर भी उनके सुन हो रहे थे। और वो ये कह रहे थे कि जैसे पैर हमारे शरीर में है भी कि नहीं, इतना मतलब समझ नहीं आ रहा था, इतना मतलब बुरा वो दौर था। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, एक बार वो ऐसे ही जब चल के जा रहे थे और बहुत ही दुखी थे, वो ये कह रहे थे कि जैसे मतलब उन सारी चीज़ों में मुझे सबसे ज़्यादा अगर किसी का गुस्सा आया तो वो भगवान का था कि ये क्या है। हम सोचते हैं हमेशा भगवान इंसाफ करता है, भगवान जो बुरा है उसको मतलब मात देगा और जो अच्छा इंसान है उसका कुछ अच्छा करेगा, लेकिन ये फ़िलहाल क्या चल रहा है। तो एक बोलते हैं ना कि एक नैराश्य का वो वातावरण था, और इसी मतलब विचार से वो चलते जा रहे, पता नहीं कि कब हम आज मरेंगे कि कल मरेंगे, एक अगले पल हम मतलब क्या होंगे कि, कि नहीं होंगे। इन सारी चीज़ों को ये ये जो सारी बातें हैं उनके मतलब मन पर पूरी तरीके से मतलब बहुत ही ज़्यादा वो कंट्रोल कर रही थी ये बातें। और बाद में वो पूरी तरीके से निराश होकर चलते जा रहे चलते जा रहे। और उस मायूसी भरे पल में दोस्तों क्या हुआ, एक उनके कानों में अचानक एक वायलिन का मतलब आवाज़ आया, और उन्होंने मतलब वो सुना और उन्होंने सोचा कि ऐसे बुरे दौर में आप सोचिए एक मतलब एक स्मशान जैसा एक वातावरण है जहाँ पर पूरी तरीके से शांतता है, पूरी तरीके से नैराश्य है, दुख है, दर्द है, सिर्फ और सिर्फ लाचारी है, हम मतलब जीने जिएंगे कि मरेंगे कुछ भी पता नहीं। और ऐसे वक्त में एक धुन का बजना, एक वायोलिन की धुन का बजना, एक बहुत ही मतलब आश्चर्यकारक उस वक्त बात थी। और वो ये कहती कि मैं समझ नहीं पाया, मैं यहाँ वहाँ देखने लगा, और बाद में उन्होंने ये देखा कि जाते समय वो भी एक कैदी ही था और वो जाते समय ऐसे ही वायोलिन बजा रहा था।
और वो वायलिन के स्वर भी जो थे वो तो वो भी दुखी जैसे थे। लेकिन इन सारी बातों में भी वो ये कहते हैं कि उस बात ने भी मुझे कहीं ना कहीं शक्ति दी कि इतने बुरे समय में भी कहीं ना कहीं तो उम्मीद मत छोड़, तो कहीं ना कहीं इस समय में भी मतलब उस मतलब चीज़ को देख जो आज मतलब वो भी इंसान तेरे ही जैसे मतलब चल रहा है, वो भी इंसान तेरे ही जैसे दुखी है, लेकिन वो कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों में भी उस दुख दुख दर्द को मतलब भूल कर कहीं ना कहीं किसी चीज़ में अपने आप का जो ध्यान है वो कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा है, ध्यान वहाँ पर मतलब लगाने की कोशिश कर रहा है। तो इस बात में वो ये कहते हैं कि मुझे बहुत शक्ति मिली। और ये जो भाग मैंने जब पढ़ा ना तभी मैंने सोचा कि नहीं, इस पर ये सारी बातें जो है मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा। हमारे जीवन में दोस्तों, और ये लेखक की मैं आपको कहानी बताता हूँ और बाद में कहता हूँ कि ये बात हमें क्या सिखा सकती है। बाद में लेखक ये कहते हैं कि उस दौर में दोस्तों बाद में उनके पिताजी जो थे वो बहुत ही ज़्यादा बीमार हो गए और वो बाद में मतलब इस दुनिया से चले गए दोस्तों, वहाँ पर उनकी मौत हो गई बीमारी की वजह से चलते चलते। और ये बाद में एक उस कैंप तक पहुँच गए और बाद में रशियन सैनिकों ने वहाँ पर मतलब बाद में जैसे जैसे दोस्त जो राष्ट्र थे उनका विजय होने लगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, वैसे वैसे नाजियों का जैसे पतन होते गया वैसे एक एक जो गैस चैम्बर थे वहाँ से उन जो कैदी थे जो बचे थे वो बहुत ही कम ऐसे कैदी बचे थे। मतलब मैं आपको सच बोलूँ तो सौ प्रतिशत में से कहीं ना कहीं कुछ एक वन टू परसेंट लोग ही कहीं ना कहीं उस वक्त बच पाए और जो बचे थे उनको बाद में रशियन और कुछ अमेरिकन सैनिकों ने बाद में आज़ाद कर दिया और बाद में वो अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीने लगे। ये फ़िलहाल इसराइल में रह रहे हैं ये लेखक। तो ये दोस्तों मतलब ये जो पल है, वो जो वायलिन का जो बात है, वो कहीं ना कहीं इसलिए मुझे अपने मतलब जीवन में या फिर हमारे लोगों के जीवन में मुझे इसलिए महत्वपूर्ण लगती है कि ऐसा जीवन में बहुत सारे लोगों का, मुझे लगता है सब लोगों का ऐसा दौर आता है कि जहाँ पर हाँ उस मतलब उसकी उतने की उनके इतनी तो हमारे मतलब सामने इतना दुख नहीं आया है, लेकिन फिर भी सब कुछ बुरा होते जा रहा है, हमारे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। अगर किसी ने किसी अपने को खोया है तो वो लोग और भी मतलब दुखी होंगे कि ये सारी जो चीज़ें हैं कब तक चलेगी। और ऐसी चीज़ों में भी अगर आप मतलब छोटी सी खुशियों को देखने की कोशिश करें, जैसे कोई हमसे अच्छे से बात कर रहा है तो उससे थोड़ी सी बात करे, कुछ मतलब अच्छी किताबें पढ़े, कुछ अच्छी बातें सुने, इन सारी चीज़ों से आपका थोड़ा सा ध्यान भटक सकता है या फिर आप दुख से थोड़ा सा बाहर आ सकते हो। तो आप ये ज़रूर करने की कोशिश करना। हम यही कहते हैं दोस्तों कि नहीं थोड़ी देर अच्छा लगता है, बाद में तो मतलब हमारा दुख हमारे सामने है, या फिर हम ऐसा क्या करें जिससे मतलब इन सारी चीज़ों से छूट जाए, नहीं हमारा तो दुख बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। आप सोचिए दोस्तों ये जो इंसान जिसके मतलब हाथ मतलब बोलते हैं ना कि कब मौत आ जाए हमें पता नहीं चल रहा है, एक सिर पे मौत की जो तलवार है वो लटक रही है, कब क्या हो जाए पता नहीं है, कब मतलब किसी का मतलब ऐसा मूड उनका हो गया वो नाजी सैनिकों का, फिर भी वो गन चला देते थे लोगों पर। तो इस तरीके से बुरे माहौल में मतलब इससे और बुरा क्या होगा दोस्तों। ऐसे वक्त में भी एक छोटी सी धुन ने उनको थोड़ी सी खुशियाँ देने की कोशिश करी। तो हमारे जीवन में बहुत सारे आज सोर्सेस है दोस्तों। पहले तो मतलब ज्ञान पाने के लिए हमें कहीं पर जाना पड़ता था, लेकिन आज यूट्यूब का ज़रा सा सर्च किया या फिर नेट पर हम गूगल पर ज़रा सा लिखे तो बहुत सारा ज्ञान हमें आराम से मिल सकता है। तो उसको आप कहीं ना कहीं उसका अच्छा इस्तेमाल करने की कोशिश करें। जैसे बहुत सारे लोगों ने दोस्तों भगवत गीता या फिर बहुत सारे लोगों ने, मैं आज भी देखता हूँ कि आपके अवचेतन मन की शक्ति ऐसे नाम की जो किताब है, इस किताब ने भी बहुत सारे लोगों पर बहुत मतलब अच्छा प्रभाव डाला है। ऐसी किताबें पढ़ना, भगवत गीता पढ़ना, कोई हमारा धर्म ग्रंथ है उसको पढ़ना, उससे हम क्या सीख सकते हैं।
और हमेशा उससे हम कुछ सीख सकते हैं, उससे कुछ अच्छा लेने की हम कोशिश कर सकते हैं। जैसे ये वायलिन की बात, उससे हम मैं मतलब मैंने वही सोचा कि मैं क्या सीख सकता हूँ, और मैं जो सीख सका, मैं जितना हो सका आज मेरे पास एक यूट्यूब का प्लेटफॉर्म है, आप सब लोग मतलब कहीं ना कहीं प्यार इतना देते हैं, तो मैंने सोचा कि आपके साथ मैं ये बातें शेयर करूँ। मतलब क्या कि किसी बुरी चीज़ में भी आप कुछ अच्छा ढूंढने की कोशिश करना, वो छोटी सी बात भी हो सकता है कि मतलब मैं आज वायलिन की ये बात किसी को कह रहा हूँ तो मैं भी जितना अच्छे से नहीं नहीं समझ पाया इस बात को, उसको शायद सुनने वाला कोई और भी अच्छे से समझ पाया और उसको उसके जीवन में बहुत अच्छे से फ़ायदा मिले। तो इस तरीके से मतलब छोटी सी छोटी बातों में समाधान ढूंढना, छोटी सी छोटी बातों में खुशियाँ ढूंढना, जितना हो सके निगेटिविटी में भी पॉजिटिविटी मतलब हम देखने की कोशिश करें। तो ये बात मुझे मतलब महत्वपूर्ण मतलब कहनी थी दोस्तों इस मतलब केस के ज़रिए। और मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि हमारे जीवन में आप निराश मत होना दोस्तों, उम्मीद मतलब लगा के रखना। जैसे इस इंसान को ज़रा भी उम्मीद नहीं थी कि मैं कहीं ना कहीं आज़ाद हो सकता हूँ, लेकिन वो कहीं ना कहीं सच हो गया और वो पूरी तरीके से आज़ाद होकर बाद में अपनी ज़िंदगी उन्होंने बहुत अच्छे से जी दोस्तों। और जितना हो सके अच्छी किताबें लिखकर लोगों को भी बहुत प्रेरणा दी, अपने बुरे समय के बारे में बताकर उन्होंने लोगों को ये भी कहने की कोशिश करी कि मेरे साथ तो इतना बुरा है, आप ज़रा भी चिंता मत करना, अगर आपने किसी अपने को भी खोया है तो इन सारी चीज़ों से तुम आगे बढ़ना। उनका जो प्यार है, उनका जो आशीर्वाद है, वो कहीं ना कहीं हमेशा आपके साथ है। मैं आपको सच कह रहा हूँ दोस्तों, मैं बहुत लोगों को ये बात कहता हूँ कि पहले ज़माने में हमें मौत को मतलब लेकर ज़्यादा ऐसे मतलब कुछ जानकारी भी नहीं थी, लेकिन आज जैसे डॉक्टर ब्रायन वीज हो गए, खुर्शीद भावनगरी जी, इन महान लोगों की वजह से आज कुछ हम मतलब बहुत सारी बातें आज हम समझ पा रहे हैं मौत को लेकर, उसके परे को दुनिया को लेकर। तो इन सारी चीज़ों का हमारे जीवन पर एक अच्छा असर पड़े, जितना हो सके पॉजिटिविटी से हम जीवन में आगे बढ़े, जो भी हमारा जीवन कर्तव्य है जिसके लिए आज आज हम कहीं ना कहीं पृथ्वी पर जिंदा है, उसको हम बहुत ही अच्छे से पूरा करें। सो इस तरीके से हमें जीवन में मतलब अच्छे कर्म करके आगे बढ़ना होगा। और हमारी आत्मा भी खुद यही चाहेगी कि बुराई में भी तुम कुछ अच्छा ढूंढने की कोशिश करो, किसी भी चीज़ से तुम मायूस मत होना, निराश मत होना, उससे भी एक बहुत ही अच्छे से मतलब तुम चल के जाना और वो ज़रूर मंजिल तुम्हें मिल जाएगी एक दिन, जो मतलब तुम्हारी आत्मा को मतलब कहीं ना कहीं अपेक्षित है। तो इस तरीके से हमारे जीवन में दोस्तों हमें जीवन में आगे बढ़ना होगा। कोई भी चीज़ से आप ज़रा भी दुखी मत होना, कुछ ना कुछ मतलब आपके जीवन में जैसे एक उम्मीद की किरण ज़रूर आएगी और उसके मतलब उस उम्मीद से आप जीवन को मतलब आपका जो पथ है, जो भी रास्ता है, वो ज़रूर आसान होगा। इस तरीके से हमें मतलब जीवन में पॉजिटिविटी से आगे बढ़ना होगा, सकारात्मकता से दोस्तों आगे बढ़ने की कोशिश करनी होगी। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।